फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और एचटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज के अंतर्गत एस्ट्रो स्पेशल। आप जानते ही हैं इस सीरीज में हम ग्रह परिवर्तन पर बात करते हैं, नक्षत्र परिवर्तनों पर बात करते हैं, कुछ बड़े गोचर पर बात करते हैं, एक एस्ट्रो इवेंट पर बात करते हैं। ऐसा ही एक इवेंट होने ला, होने जा रहा है और आज का हमारा विषय भी बहुत खास है। अड़सठ दिन यानी कि 68 डेज, अड़सठ दिन बाद बदल रही है बुध की राशि। ये चार राशि वाले होंगे मालामाल। सही सुन रहे हैं आप। आइए जानते हैं इस बारे में। देखिए, ग्रहों के राजकुमार बुध ग्रह शनिवार 2 जुलाई 2022 को सुबह नौ बजकर बावन मिनट पर राशि परिवर्तन कर रहे हैं, अड़सठ दिन यानी कि 68 डेज बाद। और ये परिवर्तन करके मिथुन राशि में आ जाएंगे। मिथुन स्वयं बुध की ही राशि है। मिथुन राशि में बुध का गोचर लोगों की बौद्धिक क्षमता में वृद्धि करेगा और कई राशियों को शुभ फल प्रदान करेगा। वैदिक ज्योतिष में बुध को बुद्धि, व्यापार और ज्ञान का कारक माना जाता है। आइए जानते हैं यह गोचर किन राशि वालों को मालामाल बनाने जा रहा है। बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के बारे में। राशि अनुसार आपको उपाय भी बताएंगे, सरल उपाय। शुरुआत करता है राशि नंबर एक मेष यानी एरीज के साथ में। बुध तीसरे भाव में गोचर करेंगे। कई तरीके की समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। वाद विवाद से बचें। कार्यक्षेत्र में हर किसी पर भरोसा ना करें। जीवन साथी के साथ समय व्यतीत करेंगे। उपाय ये करें कि इलायची सिर से वार कर गंदे पानी में नाली में फेंक दें। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। बुध दूसरे भाव में गोचर करेंगे। छात्रों के लिए समय शुभ रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा छात्रों के लिए समय। परिजनों के साथ में वक्त बिताएंगे। स्वास्थ्य संबंधी परेशानी आएंगी। वाद विवाद से बचें। दाम्पत्य सुखी रहेगा। उपाय ये करें कि गरीब कन्या को मिश्री भेंट करें। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। बुध पहले भाव में गोचर करेंगे। शुभ फल प्राप्त होंगे। धन लाभ के योग हैं। दाम्पत्य जीवन सुखी रहेगा। कार्यों में सफलता के योग हैं। दफ्तर में कामकाज की सराहना होगी। उपाय ये करें कि पूजा घर में मिश्री चढ़ाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। बुध बारहवें भाव में गोचर करेंगे। समय बहुत कठिन रहने जा रहा है कर्क राशि वालों। आर्थिक समस्याओं का सामना होगा, जूझेंगे आप आर्थिक तरीके से और परिजनों से मनमुटाव के भी योग हैं। कार्यक्षेत्र में परेशानी आएंगी। सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि सूखे धनिया के बीज कर्पूर से जलाएं। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। बुध ग्यारहवें भाव में गोचर करेगा। समय बहुत अच्छा रहेगा। आर्थिक पक्ष सुधरेगा। नौकरी में तरक्की मिलेगी। दाम्पत्य में कटुता आएगी। परिजन मदद देंगे। प्रेम जीवन ठीक रहेगा। उपाय ये करें कि घर की उत्तर दिशा में मनी प्लांट लगाएं। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। बुध दसवें भाव में गोचर करेंगे। भाषा पर काबू रखें। वाद विवाद से दूर रहें। आर्थिक लेन देन से बचें। सेहत का विशेष ध्यान रखें। वेतन वृद्धि के योग हैं। कारोबारी लाभ होगा। उपाय ये करें कि मस्तक पर गोरोचन से तिलक करें।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। बुध नवें भाव में गोचर करेंगे, हर क्षेत्र में भाग्य साथ देगा, कार्य क्षेत्र में सबसे तारीफ मिलेगी, आर्थिक लेन देन सफल रहेगा, निवेश से लाभ होगा, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। उपाय ये करें कि घर की छत या बालकनी में शुद्ध घी का दीपक करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। बुध आठवें भाव में गोचर करेंगे, धन लाभ के योग हैं, सौदे सफल रहेंगे, निवेश से धन लाभ होगा, दाम्पत्य रसिक रहेगा, नई संपत्ति लेने के योग हैं, कार्य सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि पर्स में तुलसी पत्ता रखें। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। बुध सातवें में गोचर करेंगे, समय शुभ रहेगा, नौकरी में तरक्की के योग हैं, कड़ी बड़ी कारोबारी सफलता मिलेगी, साझेदारी से धन लाभ होगा, दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि कलाई पर हला धागा बांधें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। बुध छठे भाव में गोचर करेंगे, शत्रुओं से सतर्क रहें, आर्थिक लेन देन से बचें, आर्थिक पक्ष कमजोर रहेगा, विवाद से दूर रहें, नए काम शुरू करने से बचें, स्वास्थ्य पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि देवी दुर्गा पर हरे कांच की चूड़ियां चढ़ाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। बुध पांचवें भाव में गोचर करेंगे, भाग्य पूरा साथ देगा, बड़े धन लाभ के योग हैं, प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, परिजनों के साथ में घूमने का मौका मिलेगा, कार्यक्षेत्र सफल रहेगा। उपाय ये करें कि तुलसी के पास गाय के घी का दीपक करें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। बुध चौथे भाव में गोचर करेंगे, भाग्य कमजोर पड़ेगा, आर्थिक रूप से सतर्क रहें, धन हानि के योग हैं, अजनबियों पर भरोसा करने से नुकसान होगा, वाद विवाद से बचें और दूर रहें। उपाय ये करें कि किसी गरीब कन्या को हरे मूंग दान करें। तो दोस्तों ये था अड़सठ दिन बाद बुध के मिथुन राशि में गोचर का राशिफल, राशि अनुसार उपायों के साथ में। हम हमने आपको बताया कि कौन सी राशि मालामाल होने जा रही है। किसी ऐसे ही खास टॉपिक को लेकर कल आपसे फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।